Shahrukh Khan के Jawan Movie को थिएटर में रिलीज कर दिया गया है, जिसको देखने के बाद मैं ये कह सकता हूँ कि हाँ, ये है एक असली मास इंटरटेनर मूवी, जिसको देखने के बाद आप सब पागल हो जाओगे और आप ये कहने पे मजबूर हो जाओगे कि इसके आगे पठान मूवी कुछ भी नहीं थी। तो देखो, जैसा कि हम सब जानते हैं कि Jawan Movie के लिए काफी ज्यादा हाइप है और पब्लिक इस मूवी के लिए एकदम पागल हो गई है। अब इसका अंदाजा आप इससे लगा सकते हो कि मैंने इस मूवी को फर्स्ट डे फर्स्ट शो देखा है और मॉर्निंग वाले शो में जितने भी लोग आए हुए थे उनमें से आधे से ज्यादा लोगों ने Jawan का गेटअप लिए हुए थे, जिसमें उन लोगों ने बिल्कुल Jawan की तरह अपने चेहरे पे पट्टियां बांधी हुई थी। लेकिन हाँ, पट्टियां लगाने के बाद वो Jawan कम और पेशेंट ज्यादा लग रहे थे और उन लोगों को देखकर ऐसा लग रहा था कि ये लोग अभी हॉस्पिटल से आए हुए हैं। तो चलिए बात करते हैं इस मूवी के बारे में, क्या आखिर ये मूवी कैसी है और क्या ये मूवी मुझे पसंद आई या फिर बुरी लगी और क्या आप सबको ये मूवी देखना चाहिए या फिर नहीं देखना चाहिए। तो देखो, बात करें अगर इस मूवी के फर्स्ट हाफ के बारे में तो वो काफी ज्यादा दमदार था, जिसमें हमें बहुत सारे अच्छे अच्छे एक्शन सीन देखने को मिले हैं और Sharukh Khan का इतने लुक दिखाया गया है इस मूवी में, जिसको देखकर आप ये कहोगे कि यार ये Sharukh Khan की एक मूवी में इतने सारे लुक कैसे हो सकते हैं। और जिस तरह से Sharukh Khan को इस मूवी में एंट्री दिखाया गया है, भाई साहब एकदम मजा आ जाता है उनको देखकर। मतलब उनके एंट्री पे लोग इतने ज्यादा सीटियां तालियां मार रहे थे ना कि आपको कुछ भी सुनाई नहीं देगा, सिर्फ आप देखोगे और खुशी होगे और आप भी चिल्लाने पे मजबूर हो जाओगे। अब देखो, क्योंकि Sharukh Khan का इस मूवी में कई सारे लुक है तो इसीलिए उनके अलग अलग लुक के साथ उनका अलग अलग एंट्री होता है और सारे एंट्री सीन एक से बढ़कर एक है। मैं लिख कर दे सकता हूँ कि Sharukh Khan का इस तरह का एंट्री आपने आज से पहले किसी भी मूवी में उनके नहीं देखा होगा। अब चाहे वो पठान मूवी हो या फिर डॉन मूवी हो, ये दोनों मूवी Jawan Movie के आगे कुछ भी नहीं है। और फर्स्ट हाफ के इंटरवल से पहले जो आपको देखने को मिलेगा ना, वो काफी ज्यादा बवाल लेवल का है, जिसको देखने के बाद आपको एकदम गूज़बम्प आने लगेंगे। मतलब जिस तरह का आर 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 मूवी में इंटरवल से पहले एक सीन था, बिल्कुल उसी तरह का सीन हमें इस मूवी में देखने को मिला है, जिसको देखने के बाद आप सभी के सांसें अटक जाएंगे। फर्स्ट हाफ में मुझे बस एक ही प्रॉब्लम लगा कि इसमें हमें Vijay Sethupathi के कैरेक्टर का ज्यादा रोल नहीं दिखाया गया है। फर्स्ट हाफ में उनका सिर्फ बस दस मिनट का सीन होता है। अब चलिए बात करते हैं इसके सेकंड हाफ के बारे में कि आखिर सेकंड हाफ इस मूवी का कैसा था। तो भाई साहब, फर्स्ट हाफ से भी ज्यादा खतरनाक सेकंड हाफ था इस मूवी का, क्योंकि असली मजा सेकंड हाफ से ही स्टार्ट होता है और सेकंड हाफ में ही हम सभी को ये समझ में आता है कि आखिर Sharukh Khan का जो कैरेक्टर वो ये सब क्यों कर रहा है और आखिर उसके साथ क्या हुआ था जिसकी वजह से वो ऐसा बन गया है। चलिए अब बात कर लेते हैं इस मूवी में एक्टर्स के परफॉर्मेंस के बारे में कि इस मूवी में एक्टर्स ने कैसा परफॉर्मेंस किया है। सबसे पहले बात करते हैं Sharukh Khan के बारे में। तो भाई Sharukh Khan ने इस मूवी में एकदम अलग ही लेवल का परफॉर्मेंस किया है, जो आपने आज से पहले उनके किसी और मूवी में नहीं देखा होगा। इस मूवी में हमें उनका बिल्कुल ही नया अंदाज देखने को मिला है, जो कि पब्लिक को काफी ज्यादा पसंद आने वाला है। अब अगर Sharukh Khan के बारे में बात कर ही रहे हैं तो Vijay Sethupathi के बारे में भी बात करना होगा, क्योंकि उन्होंने भी इस मूवी में काफी ज्यादा बवाल किया है। और अगर इस मूवी में Sharukh Khan के अलावा कोई और एक्टर होता तो उसके लिए बहुत ज्यादा मुश्किल होता कि Vijay Sethupathi के सामने वो साइन कर सके, क्योंकि Vijay Sethupathi ने अपने काली के कैरेक्टर में एकदम जान डाल दिया है और वो हमें एक बैडएस विलन के रूप में नजर आए हैं इस मूवी में। और उनके भी कई सारे लुक हमें इस मूवी में दिखाए गए हैं, जिसमें उनको बुढ़ापा से लेकर जवानी तक का सफर दिखाया गया है। भाई ये बंदा काफी खतरनाक लेवल का एक्टर है, जिसको आप कोई सा भी रोल दे दो वो उसमें साइन कर लेगा। अब इन दोनों के अलावा इस मूवी में कई सारी फीमेल एक्ट्रेस भी थी और उन सभी का परफॉर्मेंस भी काफी अच्छा था, जिसमें मैं सबसे पहले तारीफ करूंगा अपने Deepika Padukone की। देखो, उनका इस मूवी में एक कैमियो रोल था, लेकिन वो कैमियो रोल जो था वो छोटा नहीं था बल्कि काफी लंबा था और उतने ही समय में Deepika Padukone ने अपने इस मूवी पर छाप छोड़ दिया। और आप जब इस मूवी को देखकर निकलोगे तो उनके परफॉर्मेंस को भूलोगे नहीं। अब उनके अलावा इस मूवी में एक और लीड एक्ट्रेस थी जिनका नाम है Nayantara और उनका परफॉर्मेंस भी इस मूवी में काफी ज्यादा अच्छा था, और Sharukh Khan के साथ उनका केमिस्ट्री पर्दे पर बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा था। अब इसके अलावा Sharukh Khan के गैंग में जितनी भी लेडीज थी उनका भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल है इस मूवी में और उन सभी का परफॉर्मेंस भी काफी अच्छा था। देखो इस मूवी में आपको सब कुछ देखने को मिलेगा, एक्शन, ड्रामा, इमोशन और खासकर इमोशन आपको इस मूवी में ज्यादा देखने को मिलेगा। मतलब ओवरऑल मैं ये कह सकता हूँ कि ये मूवी एक परफेक्ट पैन इंडिया मूवी है, तो शायद ही कोई ऐसा बंदा होगा जिसको ये मूवी पसंद नहीं आएगी। अब देखो आप लोगों को ऐसा लग रहा होगा कि मैं इस मूवी का सिर्फ तारीफ ही कर रहा हूँ, तो भाई लोग ये मूवी है तारीफ के काबिल, इसीलिए मैं इस मूवी का इतना तारीफ कर रहा हूँ। लेकिन ऐसा नहीं है कि इस मूवी में कुछ नेगेटिव पॉइंट नहीं था, मूवी में कुछ नेगेटिव पॉइंट भी हैं, लेकिन उन नेगेटिव पॉइंट को आप इग्नोर कर सकते हो। इसमें सबसे पहले नेगेटिव पॉइंट के बारे में बात करें तो वो है मूवी की स्टोरी। मूवी की स्टोरी में हमें कुछ भी नया देखने को नहीं मिलता है। मतलब आज से पहले आपने कई सारे मूवी में इस तरह की स्टोरी देख रखी होगी, लेकिन उस स्टोरी को जिस तरह से Atlee कुमार ने इस मूवी में प्रेजेंट किया है वो देखने लायक है। इसके बाद जो मुझे इस मूवी का सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट लगा, जो कि मेरे इस बात से आप भी एग्री करोगे, वो ये है ना कि इस मूवी को जो गाने हैं ना वो बिल्कुल पसंद नहीं आए मुझे। मतलब एक ही गाना है जो मुझे पसंद आया, वो है चलिए सॉन्ग। बाकी उसके अलावा कोई भी गाना मुझे याद नहीं है और मुझे वो पसंद भी नहीं आया। और वो सारे गानों को सुनने के बाद आपको यही फील आएगा ना कि ये सारे गानों को डब किया गया है। मतलब जिस तरह से साउथ की मूवी के गानों को डब करके हिंदी में जब किया जाता है तो वो जिस तरह का फील देता है ना, बिल्कुल उसी तरह का ये गाना भी फील देता है इस मूवी का। तीसरा जो नेगेटिव पॉइंट है इस मूवी का, उसको मैं नेगेटिव पॉइंट नहीं कहूंगा। दरअसल हुआ कुछ यूं कि जब मैं इस मूवी को देखने के लिए गया तो पब्लिक इतना ज्यादा हल्ला कर रही थी ना कि मुझे इस मूवी के डायलॉग सुनाई नहीं दे रहे थे अच्छे से, जिस वजह से इस मूवी को मैं अच्छे से एंजॉय नहीं कर सका। बाकी अभी मैं इस मूवी को एक दो बार और देखने के लिए जाऊंगा। चलो अब बात कर लेते हैं इस मूवी के एंडिंग के बारे में कि एंडिंग इस मूवी का कैसा है। तो देखो आप लोगों को सबसे पहले यह बता दूं कि इस मूवी के एंडिंग में एक कैमियो है। अब वो कैमियो किसका है मैं नहीं बताऊंगा, क्योंकि यार मैं आप लोगों को स्पॉइलर नहीं देना चाहता हूं। मैं चाहता हूं कि आप लोग भी जाओ इस मूवी को देखने के लिए और आप खुद फील करो कि ये मूवी आपको कैसा फील करवाती है। इसके अलावा इस मूवी में एक सोशल मैसेज भी है जो कि मुझे बहुत ज्यादा पसंद आया। ओवरऑल मैं बस इतना ही कहूंगा कि ये मूवी काफी ज्यादा जबरदस्त है और एक परफेक्ट मास इंटरटेनर मूवी है जिसको आप अपने पूरे फैमिली के साथ देखकर एंजॉय करोगे। तो इसीलिए आप इस मूवी को देखने के लिए अपने फैमिली के साथ जा सकते हो अगर आप लोगों को टिकट मिल रही है तो। बाकी इस मूवी के बारे में मैं अच्छे से बात करूंगा अपने अगले वाले वीडियो में, इसीलिए अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर देना। बाकी आपको इस वीडियो में कुछ भी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।